नमस्कार दोस्तों क्या-क्या उनसे जीवन से जुड़ी हुई बातें हैं तत्थ है और क्या उनके जीवन से जुड़ी हुई कहानिया हैं सब चीज़ें के बारे में आज बात करेंगे वीडियो का अप लोग एंड तक जरूर देखें अगा कि यह दोस्तों कि थोड़ा मोटा हुदा कि यह इस्थान अब लोग दिखिया हुआ हुआ कि और यह और चीपा हुए इस्थान है जहां मैं आपको लेकर चलता हूं यह वास के भीर रिजमाता जी यह प्रकठ हुए मतलब यहीं स्थान में रही से गदवां बास के लगे रही से और यहीं मिट्टी के इस थान यह हम्तना मने जाते कदवां कि अभी by दह सकते घुएक्तव दोस्तों कुछ कुछ साक्सहय है और इसई के सामने उनका मंदिर बन वाया गया है और उसे अभी चारत तरफ से पुरा प्रांगड स्थल की रूप में विक्सित किया गया है और ये वही स्थान है यही वही मिट्टी है यही वही बांस की लकडी है जहापस उनका पहले घर हुआ करता था कुछ-कुछ अवशेज जो है अभी भी बचे हुए है जो हार दोस्तों के सवाप लोग मैं हो किशन और आप देख रहे हूँ सीजी टूरिजम विद किशन दोस्तों आज मैं अपके लिए फिर एक नए वीडियो लेकर आ गया हूँ आज किस वीडियो में दोस्तों हम लोग फिर से एक और सतनामी गुरू माता के इस्थान पर आये हैं तो वैसे तो मैंने बहुत सारे बना चुके हैं मंदिर और जगों के बारे में जो सतामी गुरू और माताओं से समन्धित थे तो आज का ये वीडियो जो है कुछ-कुछ और वचे हुए हैं जिनको मैंने नई बनाया था उनमें से एक है ये परतापपुर तो यहां आपको पता ही है परतापपुर हिन माता का इस्थान है और यहीं उनका जन्म हुआ था ऐसा कहा जाता है अभी मैं मंदर के पास पहुँच ग sub ce जैसे कोई खास दिन आता है तो मता परताप पुरिं वैसे तो गुरु अमरदाज जो थे उनकी पत्नी थी इसा कहा जाता है और उनका असली समाधिय स्थाल है बारा डेरा में है वो भी actually disputed है region бोलते हैं लोग उसको नहीं मान BT है उसका अंतर ध्यान कहां हुआ था वो भी किसी लोग को नहीं पता है विहाल हम लोगा भी चलते हैं और मैं भी अल्रीड यहां पहुंच गया हूँ बैकड़ांड में देख सकते हो पीछे मंदिर है चलिए आपको महा लेकर चलता हूं चैनल पर नहीं है चैनल को परदाज जी से उनका विवाव हुआ था और 12 देना में उनकी नाम से एक और मंदिर बना हुआ है जिससे सम्मंदित कहानी का वीडियो में मैंने बनाए है आज हमें आपको लेकर जाने वाले हो परतापूर जो की कवरदा जिले में हैं जो की कवरदा से 24 मुंगेली से 32 और बिलासपूर से 83 किलोमेटर की दूरी पर इस्ते थे तो दोस्तों यह गाओं देख सकते हो यह परतापूर गाओं है यह आपका लोर्मी जीले लोर्मी सौरी लोरी मीने यह आपका कवरदा जिले में आता है कवरदा जीले के पंडरिया छेतर के अंतरगत में काफी बढ़ा ह अगार मती था गुरू अमर दाज़े से शादी वही थी देखते हैं अंदर में क्या क्या है और खास मोकव पर यहां उनकी पूजा वगरा भी की जाती है और काफी सारे जो आयोजन है वो यहीं होते हैं और समाने दुनों में काफी अच्छा महल यहां होता है चले फिलाल आ अंगार मती या फिर पता पुरहिन माता के नाम से भी काफी सारे चीज़े जो हैं लोगों में फैल होई हैं ऐसी एक माना जाता है दोस्तों वैसे उनके जन्म का और उनके अंतरधान का जो तिथी है या फिर जो जन्म इस्थान है उन सब के बारे में किसी को नहीं पता जो लोगों को पता है उनके मुताबिक कि इसी इस्थान पर एक नाक के नीचे जो है अंगार मती माता एक बच्ची रूप में उतरित हुई थी जिसे काउं के कुछ लोगों ने देखा था इसके बाद उन्होंने जाना कि यहां देवी मां है बाद में बड़े होने पर उनका व अंगार मती माता है उनका जो गद्दी स्थान है वो कैसा है तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो काफी प्राशी इन यह जगा बना हुआ है और जो पुझारी है वो आकर ही सुबह साम जो है इस जगा को उपन करते हैं ताकि लोग पुझा करता है वैसे तो दोस्तो गुरू अमर दाश जी का जो समाधी स्थाल है वो चट्वपुरी धाम में है और गुरू माता जो है अंगार मती का समाधी स्थाल कहीं भी नहीं है आला कि एक मंदिर स्थान समाधिस्थाल गुरूप में 12.15 प्रसिद्ध है लेकिन ऐसा माना जाता है कि सिर्फ वहां अंगार मती माता है फिर परताब पुरहन माता जाके उस स्थान पर उस तलाब को जो है दूशित से सुद्ध किया था वहां उनकी कोई समाधि नहीं है ना ही उनका अंतरगान कभ वह इसके बारे में कोई जानकारी मिलती है तो दोस्तों उपर से जो है ओपन है और इसी का कंस्ट्रक्शन अभी जो है चल रहा है और यह आप अंदर देख सकते हो मंदिर स्थान चोटा से यह जगास दोस्तों पहल पारे जी बाबा जी है उन्होंने बताया कि यही जमीन है जहां माता परता पुर्फिन है फिर अंगार मति जो इंका जन्म हुआ था यही वो जमीन इस्थान है आज भी दोस्तों उनका कुटिया जो था बास्त का बना था उसका जो अवशेश है वह इसी मंदिर के पीछे द अभी सामने उनका मंदिर बनवाया गया है और ये वही इस्थान ये वही मिट्टी हो अभी अभी था हुआ किए वहाय स्थान विए अभी देखने को मिलेगा अगर आपको आते हैं प्रतापुर तो इस इस्थान पर जरूर आएगा यहीं उनका प्रारम्मिक स्थान था जो मतां अंगार्मति है यह परतापुरिन मता है जलनामन कथन अमर्दास के वे तर्थी वह हो है उखर तर्थान में का कहा है अब इहां बास के धीरर ही, वही बास के धीरम नाउंग देता हो लच्छायां कि इस बच्चा रूप मा अच्छा, ये बच्ची रे को नों आये हैं बाहर भी तर, तो काकल लई करे दर चारा बांधम रोव थी, तो उहां ले दस जूड़ कि आहीं, तो उंड़ सोलर साल के उम अच्छा, वो कई रूप ले ले की दर सियान, नांग देता हम लच्छार तैफि दर सलने ही, माता जी नहीं हैं, और ना फिर उकर मॉर्टे को हूँ, ना कुक्रो को की जिनम में, आच्छा, हाजी सक्षी यही दर लगी हैं नालाए, एक कुंड में का हावें, एक कुंड ले दू तिन हाथ गड़र ही, और पांच के मोटर के तूरता नालाव पानी भगए, कहां ती भागे पानी हैं, वो मुपुरे ले आवाए, नीचे नीचे ले, और तो हर खेत में दूदी थन बोर होगे, सब नीचे उतर गे, आखी सुख्छ होगे, और ये जल जली नाला सब प दूदी नालाव पानी हैं, पुर्ण रूप से जानकारी नहीं हैं, लेकिन ये जो है, ये तो पक्का है कि यही उनका जन्मे स्थान था, जहां प्रतापूर में उनका जन्म हुआ था, गुरू अमरदास से उनकी विवाह के बाते और चट्वोपुरी धाम में गुरू अमर कहानिया ही मान के चलते हैं, अधिकान जो जनकारिया हैं दोस्तों वो धूमिल हो चुकी है, क्योंकि उनका कोई लिखित प्रमाड नहीं है, लेकिन इन सब के बावजुद ये इस चीज़ को भी नहीं जुटलाया जा सकता, कि प्रताप पुर्हिन माता है पर गुरू अंगा कारमती का दर्शन करने के लिए आते हैं, और यहां उनसे सम्मंधित बहुत सारी रहस्ते में इस्थान, उनका मंदिर, उनका जन्में इस्थान का कुंड इस्थित हैं, अगर आप इन सब चीज़ों के बरे में जाता जानते हैं, तो कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीज अचला वेहां को लाइक किजिए और चैनल को सबस्रेख किजिए